हाई फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल कैसे आप लोग हम सब बहुत अच्छे और होप आप लोग बहुत बहुत अच्छे होंगी मैं प्रियंका आपका फिर से स्वागत करती हूँ अपने चैनल में और आशना हमें पैकिंग करनी है हम कही जा रहे हो जहां जा रहे हो एक सस् है उसके लिए आपको मेरा नेक्स व्लॉग दिखना पड़े का और हम नीदलेंड से बाहर जा रहे है मतलब दूसरी कंट्री जा रहे है और उससे पहले मुझे अभी कही एक बाहर जाना है विजिट पे तो पहले मैं वहां जाती हूँ और फिर आके करती हूँ पैकिंग और जा रहे हैं एक नॉमल रोटीन चेक अप के लिए डॉक्टर के पास और आज मुझे सब पैक करना है यहां पर थोड़ी आवाज गूंशती है ना क्योंकि यह थोड़ा अलग सा है और जब थोड़ा ख्लोस प्रिमिसेज है तो यहां थोड़ा आवाज गूंशता है तो उसे माइड मत कीजिएगा प्लीज मैं जा रही हूँ मैंने अपना इंडियान अटायर बहा है तो इस निकल रहे हैं और इसको माइड मत करेगा नितिन वहां पे मेरा वेट कर रहे हैं तरवाज अपोल के क्योंकि यह वन फे है पस यहां से बहार मिकल सकते हैं और बिना की के अब आप यहां पर ना कंस्ट्रक्शन का काम लगा हुआ है तो यह मिट्टी उठाने वाली मसीन है मिट्टी उठा रही है और उसमें डाल रही है तरख में देखें गल्स के जूते ऐसे होते हैं यह मेरे जूते आप शाइन और यह आप नितिन के जूते देखें और अगर किसके जादा चला अभी क्या हुआ गाइस अभी एक डच अंटी आई उन्होंने हमें हाइ बोला तो कुछ बोल रही थी डच में में समझ मिन आया तो उन्होंने बताया कि यहां पर ऐसा होता है ना डच जोक है कि अगर आप किसी को थ्री टाइम डे देख लेंगे तो उसे ह अच्छा लगा एक नई चीज बता चली यहां के लोग बहुत ही फ्रेंडली हैं तो अच्छा लगा यह देखके तो गाइस मॉर्णिंग से काम करते करते फाइनली वो टाइम आ गया जब मैं आपको बताऊंगी कि अगर आप ट्रेवल कर रहे हो बेबी के साथ तो क्या-क्य चीज़े लेके जाओ जैसे कि हम लोग अभी 4-5 दे की ट्रिप में जा रहे हैं और मैं अपने बेबी के डाइपर बैग में क्या-क्या लेके जा रही हो अब मैं आपको बताऊंगी और वो सारी चीज़े बहुत ही इंपॉर्टें और मेंडिटरी है तो ना यह मेरे बेबी क अब मैं आपको बताऊंगी कि बच्ची के लिए आप लोग क्या रखें जब आप ट्रेवल कर रहे हो डाइपर पैग में और क्या-क्या एसेंसियल जरूर जरूर लेके जाएं मैं आप लों को बताते भी चलूँगी और समान साथ के साथ रखते भी जाओगी मेरा भी काम थ स्पेर क्लॉट्स जो पूरा है टूट है यह कुछ इस तरीके का समस्यौक्स अटैजड होता है तो यह मैं रकती हूँ बेबी के लिए इस तरीके का दो कि मेरा बेबी अभी छोटा है तो यह और कि अधरवाइस आप अपने बेबी कर एच के हिसाब से रख सकते हो तो यह द टीधर इन फैसे फारगे फैसे हाँ ते यह मैं फैसे फैरे फैसाइर फैसे ले जाती हम देख हुआ कॉम बेबी की और यह ब्रस है बेबी का आर इतना को जवरीक हो बॉटल क्लीन जो बहुत है यह मैं लेके जाती हूँ भच्चे का साथ में इसके इलाबा मैं लेके जाती हूँ ये अब देख रहे हो ना कान वाला नोस वाला बीबी का तो ये बच्चे का है तो ये मैं लेके जाती हूँ ये रैस क्रीम मैं सूडो की रैस क्रीम यूज करती हूँ तो मिरे पास ना दो है बड़ा वाला भी है और छुटा वाला भी है त तो आप ये वाला लेकर जाती हूँ यह विटिमिन D और विटिमिन K विटिमिन K अब मेरी बेवी का रूग किया है क्योंकि उस्क्स प्लस हो चुकी है उस्क्स मन तक लेते हैं यह बच्चे तो D, K और और ओविसली रेस क्रीम हो गई और वैसलीन हो गया और वेपर हो गया जो तो विक्स वैपर अप टाइप का होता है यह यह ना बेबी को बहुत अच्छा रहता है विंटर में अगर कप गले में प्रॉब्लम और हरका सा वायरोल हो गया तो और मैं कप सिरफ लेके जाते हूँ बेवी का तो यह सब डॉक्टर रिकमेंडेड है और कुछ और चीजे भ अच्छे के लिए बच्चे के लिए होता है तो इसमें हींग है और फैनल ओयल है तो यह अच्छा रहता है कॉलिक और इंडाइजेसिंट के लिए तो यह सब चीजे नॉर्मल चीजे मैं रख लेती हूँ कि कभी कोल्ड हो जाया बेबी को स्टमक में कुछ क्राम सा जाया तो कुछ चीजे हो हमारे पास तो यह सब चीजे हम रख लेते हैं तो मैं आप लोगों को भी स्टमक आप रख सकते हो यह सारी चीजे क्रीम में मैं रख लेती हूँ ममा अर्ट की फेस क्रीम हो गई और यहां पे बहुत अच्छे अच्छे से जैसे 50 प्लस बेवी का मिलता है संस क्रीम तो मैं यह संस क्रीम जरूर भी लगाती हूं अपने बच्चे को जब भी बहाल लेकर जाती हूं यह सं से ज्यादा इंपक्ट होता है बेवी के स्कीन में तो यह सब चीजे में रख लेते हूं यह यह सब मेरा बच्छा पसंद नहीं करता सब्स्वीट ज्यादा और हमारे पास कुछ ना हो देने को तो अटलेस बिस्किट हो और मिलक यह सारे चीजे इसली अफलेबल हो और इसके लावा ना मैं रखती हूं सैनिटाइजर सम टिसू पेपर और मैं रखती हूं यह डस्बिन वाला बड़ा सा बैक कि सारे डाइपर या कुछ भी वेस्ट च अब्रेला और जो बेबी का प्रैम होता है उसको ढखने के लिए भी हम लोग रखते हैं एक रेन कोट टाइप का एक प्लास्टिक का होता है सीट ताकि बेबी के अगर हम बाहर हो उपन में कार के भी ना तो रेन उसको इंपाक्ट ना करें तो आसी जीजे हम लेके ट्रेवल करते हैं और यह लेके चलना भी चाहिए आप अल अब दसदेन अगर पानी बरसने लगे आपका ही मार्गेट में गूम रहे हो तो आप क्या करोगे और आपका बच्छा थो चोटा है उससे ज्यादा क्या इंपोर्टेंट रहेगा तो हम लोग लोग लेके चलते हैं जरा जर डाइपर क्रीम हो गया यह सब चीज़े हम रखते हैं बच्चे का साथ मी तो क्रीम मौश्चराइजर और पॉटर यहां पर लगाते नहीं अगर आप लगाते हैं तो रख सकते हैं गोग डॉल सब चीज़ों का सारे ओल अपकोई ओल मतलिके जाएगे गे गोगे जाए सारे कुछ का समाधान करते हैं तो इसके पास सबसे इंपोर्टेम बेभी का डाइपर तो बचे के लिए तो कुछ इस तरीके के होते हैं तो यह मैं यूज करती हूँ और इसी को मैं लेकर जाती हूँ तो पांच छे इन चार मैं रखती हँ डैपर बैंग में और वाकी लगेज म मैं बेवी कि गरम और और मिटन रखती हूं मैं बेवी के अर यह था क्हुंति हो सारी चीजी में एक पाउच में रखतेएला यह सा पाउच में रखते हूं जाकि मेरी मेरी आदत है मेरी म Vegड में самый आपको मैंने दिखाया होगा यह इसमें तो मैंने पैसिफायर और सारे बेबी के स्पून, तीथर और बॉटल क्लीन करने वाला रखा हूँ, बॉक्सेस में रखते हूँ ता कि इसली मिल जाए ऐसे फैला रहेगा डैपर बैक में तो डिफिकल्ट हुटा है दूनने क्या करती हूँ, एक के अंदर एक डाल देती हूँ तो ऐसे न यह खोते नहीं है, एक के अंदर एक सॉक्स डाल देती हूँ, तो यह इस तरीके से बंद हो गया और यह दोनों सॉक्स साथ में रहेंगे, तो यह इजी रहता है करी, पिंस में ले जाती हूँ, ऐसे डिस्पोजबल, यह इस तरीकी का होता है, इसमें पीछे ना चितकाने का होता है, तो यह बेवी की गले में फूट जो होगा, वो लग जाएगा इसमें, और आप इसे थ्रो कर दीजें, और ऐसी ही में डिस्पोजबल, डाइपर सीट लेके जाती हूँ, यह पूरा बिछा दीजे, यह भी इसी कपड़े की होती है, अंदर से प्लास्ट फ्रेग्रंस वाले पॉलेथेन, जिसमें मैं बेवी के डाइपर फेक सकूँ अराम से, तो इसे मैं लेके जाती हूँ, और ना मैं लेके जाती हूँ ऐसी वाटर बोटल बेवी की, दो से तीन, मतलब एक दो लीटर की बोटल, और यह जो है ना 500 ml की है, तो इसमें यहाँ पर आइफरेक्स की में, एस सेट की बोटल लेके आते हूँ, इसमें ना गैस नहीं बनता है, और एर बच्चे को नहीं जाता है, जब बच्चे दूद पीते हैं, तो ऐसी दो से तीन बोटल जरूर में ट्रेवल में लेके जाती हूँ, दो बोटल मिल्क के लिए, एक वाटर के जाते हैं, तो यह बहुत ही इंपोर्टेंट है, लेके जाते हैं, सम रेडी टू इट बेबी का फूद, और जो फॉर्मला मिल्क होता है, मैं इसमें रख देती हूँ, यह इसमें तीन सेक्सेन है, इसमें अराम से आ जाता है, यह मैं डाइपर बैग में ही रखती हूँ, कि क इसमें तो एपल है, एपल बनाना और स्ट्रावबेरी की प्यूरी है, तो ऐसे प्यूरी यहां पर रेडी मेट मिलती है, तो यह मैं यूस कर लेती हूँ, और इसे ओपिन करने के ट्वंडी फॉर्स के अंदर ही खाना होता है, ऐसे ही बेबी का यह मैं यह चोटी-चोटी से प्यूरी रख लेती हूँ कि ट्रेवल में बच्ची को अगर इंस्टेंट बूख लगे तो मैं इंस्टेंटली कुछ उसे प्रोवाइट कर सकूँ, उसके लावा फूट्स तो लेके जाना ही चीए, अगर फ्रेस फूट्स मिल रहा है तो बहुत अच्छा है कि बनाना हो गय और इंजेस हो गए, स्ट्वाबेरी हो गई, तो वो तो आप होटल में कहीं पहुंच के ही कर सकते है ना मैस्वेस पर यह बहुत इसली होता है, यह दे दो ओपन करके बच्चा खुद से ले ले गए, यह स्पून से आप उसे खिला दो, और सबसे इंपोर्टेंट यह दिख तो मिल्क के साथ से दे सकते हो, थोड़ा हॉट वोटर मिला के यह हॉट मिल्क मिला के इसे थोड़ा से मैस कर कि थोड़ा सा लिक्विट पॉम है बच्चे को दिया जाता है तो यह में लेके जाती हूं और अगर अच्छा रहता है कि अगर होटल में कहीं पर चपातिस मिल ज लगी सेंसिटीव स्कीन हैं और ये जरूर आप लोग को भी लेके जाना चाहिए की ये ट्रैवल में बहुत ज्यादा कर देते हैं और बचे की स्किन को भी सेफ रहे हैं और ना मैं बेबी का ये मिल्क का दिबा भी लेके जारहे हूं इसमेल दो हैं 350 क्राम के दो पैकेट्स हैं कि इन केस अगर एक खराब हो जाए या स्पिल हो जाए तो मेरे पास सेकेंड ओप्सन रहा है अपार्ट फॉम डैट जो मैं कैरे कर रहे हूं उसमें थ्री टाइम का मील आता है मेरे बैचे का और यह वाटर बॉटल मैं लेके जा रही हूं इसमें पानी गरम रहता है और ऐसे यह बहुत ही अच्छी है इसतरी इस तरीकी से बंद हो जाती है तो बेबी का नैस्ट है तो बेबी नेस्ट इंडिया में तो बहुत इसली अवलेवल रहता है कि कि पता नहीं होटल में रूम कैसे हो उसके बैट का कितना क्लीनिंग हो तो हमें अपने बच्चे का तो हाईजिन का खुदी ध्यान रखना होगा तो इसमें ना उपर नेट भी लगा हुआ है तो मॉस्क हुआ सब्सक्राइब काउते की सब्सक्राइब की है सुवजेन बच्चे क्यों मैं ने निए की करना ना रहsecond को उत्क घंडब ऑन पालन निए युज में टायरी ऐक रहता हुए शक्राइब को यहां यह तो बैवी प्लि निमी लेएगि फैर यह मैं रख रही हुए थैंज यह cotton वाले clothes हैं मुवू पेशने के लिए तो यह रख ले रही हूं मैं socks बहुत ज्यादा socks यह बच्चे socks ज्यादा गंदे करते तो यह मैं socks लेके जा रही हूं और some new clothes some old clothes तो यही सब packing चल रही है अभी यह ना मेरा लगेज है तो almost ready है तो नितिन बोल रहा है यह बड़ा बैग मत ले जाओ ऐसे वाले बैग लेके जाओ तो चल रहा है बहुत तो चल रहा है बहुत और this is so cute यह कितना प्यारा लग रहा है ना मुझे लग रहा है कि बड़ा रहेगा बीबी को पैकिंग हो चुकी यह सारी चीजे रख दी है बैग में तो आल्मोस्स सब पैक हो गया है बेबी का तो कपड़े रख दिये हैं मैं आपको दिखा देती हूं यहां पर मैंने सूज रखे हैं इसके और डाइपर रखा है और यहां पर इसके कपड़ रखे हैं कुछ क्लोथ र हाली डगती है तो सारा अल्मोस्स डन है तो बहुत अच्छे से पाकिंग हो चुकी है और आप ना एम वेरी एक्साइटेड कल अब लोग मौनिंग में सुबह सुबह 8 बजे निकल जाएंगे और नई कंट्री जा रहे हैं नहीं कंट्री में दो सहर गूमेंगे और आप लॉक में डू लाइक शेर सब्स्क्राइब तो वाइ चैनल बाबाए है जले भी बनाई है जले भी झाल झाल झाल